हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? मैं विवेक कुमार शर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने PW Nursing Wallah में। आज हम बात करेंगे हमारे एक टॉपिक नर्सिंग मैनेजमेंट के ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। देखिए, एक ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर क्या मैं बोलूं कि ऑर्गेनाइजेशन की डेफिनेशन क्या होती है, ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रक्चर क्या होते हैं। जैसे आप देखिए, एक हॉस्पिटल में काम करते हैं आप लोग, हाँ, या हम लोग बोले कि एक हॉस्पिटल है, बड़ा गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, कोई प्राइवेट हॉस्पिटल है, तो उसका ऑर्गेनाइजेशन किस तरीके का होता है, उसमें सबसे ऊपरी पोस्ट पर कौन होता है, सबसे फिर उसके बाद किस तरीके से क्लासिफिकेशन होता है और ऑर्गेनाइजेशन किस तरीके से काम करता है, ये सारी बातें हम लोग इस टॉपिक में करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी डिले। टॉपिक का नाम है organization concept of fundamental of organization की बात करेंगे हम लोग। चलिए सबसे पहले डेफिनेशन की बात करेंगे। देखिए ऑर्गेनाइजेशन की डेफिनेशन क्या होती है। सबसे पहले एक ऑर्गेनाइजेशन होता क्या है, देखिए organization is a functional group working together for achieving common objects. कि भैया एक एक ग्रुप है, ऑर्गेनाइजेशन होता क्या है, एक ग्रुप होता है जिसमें बहुत सारे लोग काम करते हैं। जैसे मान लीजिए एक हॉस्पिटल है, तो हॉस्पिटल में बहुत सारे लोग हैं, एक ग्रुप है, क्या बोलेंगे हम लोग, एक ग्रुप है जो टुगेदर वर्किंग, जो क्या कर रहे हैं, एक साथ काम कर रहे हैं, किस लिए, फॉर अचीविंग एक कॉमन ऑब्जेक्ट, एक कॉमन गोल को अचीव करने के लिए। कि हमारा गोल क्या है भैया, बेहतर सर्विस देना, बेहतर नर्सिंग सर्विस देना, बेहतर पेशेंट की केयर देना, ये हमारा गोल है। तो इसके लिए हम लोग सब मिलकर क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। तो ऑर्गेनाइजेशन की डेफिनेशन होती क्या है, organization is a group of, ये मैं बोलूं functional group of, functional group of working together, की एक साथ काम करने वाले लोगों का एक समूह है जो क्या करता है, किस लिए करता है, for achieving a object, for achieving a common object, की एक कॉमन ऑब्जेक्ट को अचीव करने के लिए एक लोगों का समूह होता है जो क्या करता है, जो कि परिश्रम करता है, जो मेहनत करता है। जैसे हमारा, हम एक हॉस्पिटल की बात करें तो एक हॉस्पिटल में बहुत सारे लोग हैं, डॉक्टर्स भी होंगे, नर्सेज भी होंगे, हाँ, पैथोलॉजिस्ट, फार्माकोलॉजिस्ट और भी बहुत सारे लोग जो हैं, सब एक साथ मिलकर काम कर रहे हैं। और उनका ऑब्जेक्ट क्या है, उनका ऑब्जेक्टिव ये थोड़ी ना कि पैसे कमाना ऑब्जेक्टिव है, नहीं, मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि भैया लोगों की, लोगों को जो है वो सर्विस देनी है, लोगों को जो है हमको सुरक्षा देनी है, लोगों की केयर हमको प्रोवाइड करनी है। तो ऑर्गेनाइजेशन की एक सीधी सी डेफिनेशन पूछे तो organization is a functional group working together for achieving a common objective. एक कॉमन ऑब्जेक्ट को अचीव करने के लिए एक फंक्शनल ग्रुप आपस में मिलकर काम करता है, ऑर्गेनाइजेशन कहलाता है। वो ऑर्गेनाइजेशन कोई भी हो सकता है, एक स्कूल ऑर्गेनाइजेशन हो सकता है, एक हॉस्पिटल ऑर्गेनाइजेशन हो सकता है, हाँ, या उसके अलावा एक कोई अदर ऑर्गेनाइजेशन, जो मतलब कि ऑर्गेनाइजेशन कोई भी हो सकता है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं, देखिए कि डेफिनेशन की बात करेंगे तो organization is a group of people, बहुत सारे लोगों का एक समूह है, अभी वही सेम है, whose activities are consciously coordinated towards a common object और ऑब्जेक्ट्स। भाई ये बहुत सारे लोग हैं, जैसे मान लीजिए ये एक लोगों का एक समूह है, एक लोगों का समूह है, मान के चलिएगा ये एक लोगों का समूह है, जिसमें बहुत सारे ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें बहुत सारे लोग काम करते हैं। जैसे मान लीजिए उसमें अंदर ये बहुत सारे लोग जो है वो काम कर रहे हैं और इन सब का एक मेन मोटो उद्देश्य क्या है, इन सभी का एक उद्देश्य है कि भैया कॉमन ऑब्जेक्ट है कि हमको क्या करनी है, एक कॉमन ऑब्जेक्ट है इन सभी का कि हमको सर्विस देनी है, हमको पेशेंट के लिए जो है वो क्या करना है, हमको पेशेंट को राहत पहुंचानी है, हमको कॉमन ऑब्जेक्ट के लिए मतलब एक ऑब्जेक्ट के लिए सारे मिलकर क्या करते हैं, काम करते हैं। और ये क्या कहलाता है, यही आपका ऑर्गेनाइजेशन कहलाता है कि भैया एक सिमिलर ऑब्जेक्ट के लिए बहुत सारे लोग, कि एक बहुत सारे लोग ग्रुप बनाकर, बहुत सारे लोग आपस में क्या कर रहे हैं, group together for achieving a, for achieve किसके लिए, एक कॉमन ऑब्जेक्ट के लिए जो है बहुत सारे लोग मिलकर आपस में क्या करते हैं, सर्विस दे रहे हैं। एक बहुत सारे लोग आपस में मिलकर काम कर रहे हैं, किसके लिए, एक कॉमन ऑब्जेक्ट के लिए। ये क्या कहलाता है, ये आपका ऑर्गेनाइजेशन कहलाता है। तो सिंपल सी डेफिनेशन है कि बहुत सारे लोग आपस में मिलकर एक कॉमन ऑब्जेक्ट के लिए क्या कर रहे हैं, सर्विस दे रहे हैं, काम कर रहे हैं, ये क्या कहलाता है, ये आपका ऑर्गेनाइजेशन कहलाता है। इज दिस क्लियर? बिल्कुल सिंपल सी डेफिनेशन है। जैसे मान लीजिए हम आज पांच लोग हैं मिलकर क्या कर रहे हैं, मान लो खाना बना रहे हैं, ठीक है, तो हमने एक ऑर्गेनाइजेशन बना लिया हमारा कि भैया पांच लोग मिलकर खाना बना रहे हैं, ठीक है। ऑब्जेक्टिव सबका सेम है कि भैया खाना बनाना, बहुत अच्छा खाना बनाना, ठीक है। तो ओ, जो ऑब्जेक्टिव है वो सेम है सबका, आ, सेम है, कॉमन ऑब्जेक्ट है, लेकिन क्या कर रहे हैं, ग्रुप बनाकर काम कर रहे हैं। और ये क्या कहलाता है, ये आपका कहलाता है ऑर्गेनाइजेशन कहलाता है। क्लियर है बात यहां तक की? तो यहां तक डेफिनेशन में उम्मीद है आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं आई होगी। चलिए अब आगे बात करते हैं हम लोग कि ऑर्गेनाइजेशन की हम लोगों ने डेफिनेशन देख ली, ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है हमने ये बता दिया। अब आगे बात करते हैं, देखो एक और बताया गया है इसके बारे में कि organization is a formal declared, organization is a formal declared pattern of relationship established in government by law and top management. कि भैया ऑर्गेनाइजेशन है क्या, ऑर्गेनाइजेशन एक फॉर्मल डिक्लेयर्ड रिलेशनशिप है कि भैया ऐसा थोड़ी ना कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में देखो आपको पता होगा एक सिस्टमेटिक काम होता है कि सबसे पहले एक, एक एमडी होगा, मैनेजिंग डायरेक्टर होगा, फिर एक डायरेक्टर होगा, हाँ, फिर उसके बाद में अदर जो है सीओओ कन्वर्ट कर रखे होंगे। हाँ, जैसे हॉस्पिटल की बात करूं, अगर मैं हॉस्पिटल लेवल की बात करूं तो सबसे ऊपर अपने हॉस्पिटल में सीएमएचओ, हाँ, chief medical officer, CMO, CMHO, health officer होता है। उसके बाद में बहुत सारे जो है वो छोटे डीसीएमएचओ होते हैं, उसके बाद में मेडिकल ऑफिसर्स होते हैं, उसके बाद में नर्सिंग सुपरिटेंडेंट होते हैं, उसके बाद में नर्सिंग ऑफिसर्स होते हैं, और उसके बाद में और भी ज्यादा। तो एक पूरा रिलेशनशिप होता है लोगों का जो क्या करता है, जो कॉमन ऑब्जेक्ट के लिए काम करता है। और ये ऐसा नहीं कि कोई भी खुद की मर्जी से सीएमएचओ बन जाएगा, ये कोई भी खुद की मर्जी से नर्सिंग सुपरिटेंडेंट बन जाएगा, नहीं, एक पूरा सिस्टमेटिक रूल्स बनाए गए हैं, एक लॉज बनाए गए, एक नियम बनाए गए हैं, उनके तहत ऑर्गेनाइजेशन जो है वो काम करता है। ऐसा नहीं कि कोई भी आज मैं सब मान लो अपन नर्सिंग ऑफिसर है और आज अपना मन कर गया कि मैं तो ऑपरेशन करूंगा, तो ऐसा थोड़ी नहीं कि अपने, अपने हाथ में थोड़ी नहीं कि अपन ऑपरेशन कर सकते हैं। जो लॉ बनाए गए, जो नियम बनाए गए, जो गवर्नमेंट के द्वारा जो नियम बनाए गए, उनको क्या करना होता है, फॉलो करना होता है ऑर्गेनाइजेशन में। चलिए आगे बात करें, अब देखो इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करेंगे, हेडिंग डालेंगे नेक्स्ट कि, आ, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन, की ऑर्गेनाइजेशन के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। देखो पहली बात तो देखिए ग्रुप ऑफ पीपल होता है, बिल्कुल सही बात है, लोगों का समूह होता है। लोगों का क्या है, लोगों का एक समूह होता है जिसमें कितने भी लोग हो सकते हैं, जिसमें मिनिमम देखो हमेशा जो ऑर्गेनाइजेशन होते हैं उसमें मिनिमम दो लोग तो होते ही होते हैं, दो से कम जो है कभी भी ऑर्गेनाइजेशन नहीं होता। जैसे मैं बोलूं कि आज मैं सिंगल ऑर्गेनाइजेशन हूं, नहीं, ऐसा हो नहीं, नहीं हो सकता ना, पॉसिबिलिटी नहीं है। एक सिंगल पर्सन जो है कभी भी ऑर्गेनाइजेशन नहीं हो सकता। ऑर्गेनाइजेशन हमेशा दो लोगों से स्टार्ट होता है, तो हमेशा एक ग्रुप ऑफ पीपल जिनका कॉमन गोल और ऑब्जेक्टिव है और डिविजन्स ऑफ उन्होंने क्या कर रखा है, काम को बांट रखा है। जैसे एक हॉस्पिटल की बात करूं तो एक हॉस्पिटल में, अ, ऑर्गेनाइजेशन एक हॉस्पिटल है, अब उसके अंदर बहुत सारे लोग जो है डिविजन्स कर रखे हैं। जैसे एक डॉक्टर्स का ग्रुप है, वो क्या करेगा, वो पेशेंट की केयर के लिए, नर्सिंग ग्रुप हो गया, फार्माकोलॉजिस्ट हो गया, पैथोलॉजिस्ट हो गया, सबके अलग-अलग ग्रुप बने हुए हैं, लेकिन है तो एक ही ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा। तो हमेशा ग्रुप ऑफ पीपल जो क्या होते हैं, कॉमन गोल और ऑब्जेक्टिव होते हैं, लेकिन वो डिविजन्स ऑफ वर्क खुद खुद के काम को क्या कर लेते हैं, बांट लेते हैं। चलिए, vertical between supervisor and subordinates and horizontal between different departments and divisions relationship. अब देखो ये बहुत अच्छा एक बात बोला गया है कि भैया जो वर्टिकल है कि भैया दो तरीके से बांटेंगे। देखो हम लोग जो ऑर्गेनाइजेशन इसका दो तरीके से, आ, हम लोग डिवीजन करते हैं। कैसे, एक होता है वर्टिकली कि भैया इस तरीके से, एक हॉरिजॉन्टली इस तरीके से। देखो कैसे कि जैसे आज हम लोग, हमारा स्टाफ है, मान लीजिए, मान के चलिएगा ये हमारा स्टाफ है, हम लोग नर्सिंग सुपरिटेंडेंट है, है ना, आप नर्सिंग ऑफिसर हो, समझिएगा आप क्या हो, नर्सिंग ऑफिसर हो। तो देखो vertical between supervisor and subordinates की भैया हमारा देखो वर्टिकली तो हम लोग किसके साथ काम कर रहे हैं, हम लोग हमारे जो सीनियर्स होंगे, जो हमारे सुपरवाइजर हैं, जो हमारे सुपरवाइजर है उनके साथ और हमारे जो सबऑर्डिनेट्स हैं उनके साथ मिलकर काम कर रहे हैं। जबकि हम लोग हॉरिजॉन्टली बात करें, हम लोग किसके साथ मिलकर काम कर रहे हैं, हॉरिजॉन्टली हम लोग जो है हमारे बात करें डिफरेंट डिपार्टमेंट्स और डिविजन्स के साथ में कि भैया हम नर्सिंग ऑफिसर हैं, हम लोग डॉक्टर्स के साथ में भी मिलकर काम कर रहे हैं, हम लोग जो है पैथोलॉजिस्ट जो हैं उनके साथ में भी मिलकर काम कर रहे हैं, तो सबके साथ मिलकर काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे। तो हमारा मतलब एक जो आ, मैं बोलूं कि एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो एक ग्रुप बना है, जैसे नर्सिंग है तो ये हमारे सुपरवाइजर्स के साथ, मतलब वर्टिकली सुपरवाइजर्स के साथ, हॉरिजॉन्टली और डिपार्टमेंट्स के साथ में मिलकर काम करना होता है। तो ये एक किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का ये क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन या उसके ग्रुप का जो है एक कैरेक्टरिस्टिक है कि वो हमेशा खुद के सुपरवाइजर्स का और जो उसके साथ में जो काम कर रहे हैं उन लोगों को फॉलो करता है, उन लोगों के साथ में मिलजुल कर काम करता है। तो ये सबसे अच्छा हम बोले कैरेक्टरिस्टिक होता है ऑर्गेनाइजेशन का। देखो अब तक आप लोगों ने ऑर्गेनाइजेशन में क्या देखा, ऑर्गेनाइजेशन एक ग्रुप लोगों का एक, मैं बोलूं कि group of group of people एक या ग्रुप ऑफ वर्किंग टुगेदर, एक लोगों का एक समूह होता है जो क्या करता है, that achieving the common goal, जो एक सिंगल गोल के लिए क्या कर रहे हैं, आपस में मैं बोलूं कि सिंगल गोल के लिए एक साथ मिलकर काम कर रहे हैं। फिर हम लोगों ने नेक्स्ट इसके कैरेक्टरिस्टिक्स की बात की। अगर आगे बात करें हम लोग, देखिए जो organization की बात की उसमें क्या होता है, चेन ऑफ कमांड और flow of authority from the higher to lower level of management. कि भैया देखो अब ऐसा थोड़ी ना कि आप सोचो हमारा एक organization में जो एक सबसे सीनियर होगा, सबसे सीनियर होगा, सबसे सीनियर जो पर्सन होगा वो सबसे हायर अथॉरिटी होगी, फिर वहां से और डिवीजन्स बांटे रखे होंगे, फिर वहां से और डिवीजन बटे होंगे, फिर और डिवीजन बटे होंगे। तो organization में हमेशा एक सीनियर, जो मैं बोलूं कि एक वर्किंग फ्लो होता है वो हमेशा सीनियर से, या मैं बोलूं हायर लेवल से लोअर लेवल होता है, ना कि लोअर से हायर। ऐसा थोड़ी ना कि एक हॉस्पिटल में वार्ड बॉय जो है वो हॉस्पिटल को चला रहा है, ऐसा थोड़ी ना होगा। वार्ड बॉय का काम जो है वो इतना करेगा, लेकिन एक सीएमएचओ का जो काम है वो बड़ा ही हायर लेवल का काम है। तो हमेशा जो वर्क होता है चेन ऑफ कमांड होता है, जो ऑर्डर पार, मैं बोलूं कि ऑर्डर निकाले जाते हैं organization, किसी भी organization में जो ऑर्डर फ्लो होते हैं वो हमेशा हायर लेवल से लोअर लेवल होंगे। जो सबसे सीनियर होगा वो किसी भी ऑर्डर को पास करेगा और वो ऑर्डर जो है वो हायर लेवल से लोअर लेवल तक सभी लोगों में फ्लो होंगे। ऐसा नहीं है कि नीचे एक वार्ड बॉय है वो सब ऑर्डर दे रहा है और आप सीएमएचओ को वो ऑर्डर फॉलो करना होगा, ऐसा थोड़ी ना होगा कभी भी यार। आप खुद सोचिए, एक कोई वार्ड बॉय थोड़ी ना ऑर्डर दे देगा और सीएमएचओ उसको फॉलो कर लेगा कि नहीं साहब उसने बोला है मानना पड़ेगा, नहीं ना। हमेशा जो फ्लो ऑफ अथॉरिटी होता है वो कहां से होता है, from the higher to lower, हमेशा अपर से, अपर लेवल से लोअर लेवल की तरफ जो है फ्लो ऑफ अथॉरिटी होता है, फ्लो ऑफ ऑर्डर्स होता है, कभी भी लोअर से हायर की तरफ नहीं होता है। क्लियर है बात? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, अब देखो एक आगे बात करते हैं हम लोग, अगर बात करें ग्रुप ऑफ डायनामिक्स, अब इनके देखो हम बात करें organization का डायनामिक्स की बात करें, किस किस तरीके से सेटलमेंट की बात करेंगे। The study of interest, the study of interactions between people who are members of a common class और कम्युनिटी, कि भैया आपस में लोग जो है, ग्रुप जो है, मैं बोलूं कि इंटरेक्शन उनके बीच में, उनके बीच में इंटरेक्शन किस तरीके से होता है, कौन सीनियर है, कौन जूनियर है, या कौन इंटरमीडिएट है। जैसे एक सीएमएचओ है, फिर एक मेड-, सीनियर मेडिकल ऑफिसर है, फिर एक मेडिकल ऑफिसर है, तो तीनों के बीच में क्या इंटरेक्शन है, किस तरीके से इंटरेक्शन हो रहा है। जैसे हम लोग नर्सिंग ऑफिसर है, फिर हमारे सीनियर नर्सिंग ऑफिसर, फिर नर्सिंग सुपरिटेंडेंट, तो हमारा इंटरेक्शन किस तरीके से है, ये क्या दिखाता है, ये ग्रुप ऑफ डायनामिक्स को दिखाता है, ये ग्रुप ऑफ organization के डायनामिक्स को जो है वो प्रेफर देता है। अब देखो एक organization के चार्ट की बात करते हैं, तो organization का चार्ट क्या होता है, it is a simple diagrammatic method, एक मतलब एक चार्ट को फ्लो करना। जैसे मान लीजिए आपके घर में सबसे बड़े कौन है, आपके दादाजी, हाँ ग्रैंडफादर, आपके, आपके ग्रैंडफादर। उसके बाद में उनके जो है अगर बात करें उनके मान लीजिए तीन बेटे हैं, उनके तीन बेटे हैं, हाँ उनके तीन बेटों में जो है सबसे बड़ा बेटा ये है, इसके मान लीजिए तीन बेटे हैं, तो एक तरीके से फ्लो बनाना, एक तरीके से फ्लो बनाना, ये फ्लो ही क्या है, ऑर्गेनाइजेशन का चार्ट होता है। तो आपसे बोले ऑर्गेनाइजेशन का चार्ट क्या है, डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन होता है किसका, लोगों का। इट इज, uh, organization chart क्या है, it is a simple diagrammatic method used to describe an organization structure के एक ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रक्चर को बताने के लिए, एक ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट करने के लिए जो है वो क्या बनाया जाता है, ऑर्गेनाइजेशन चार्ट बनाया जाता है। अब देखो ऑर्गेनाइजेशन चार्ट में क्या क्या आएगा देख लीजिए। अगर बात करूं organization chart of nursing service director, directorate of health and family welfare Rajasthan की बात करेंगे हम लोग। हम लोग किसकी बात कर रहे हैं कि भैया राजस्थान में नर्सिंग की बात करेंगे। आ, मैं नर्सिंग सर्विस डायरेक्टरेट की बात करूंगा कि कौन सबसे सीनियर होता है, क्या क्या फ्लो चार्ट होता है वो पूरा। और यहां से सवाल आते हैं, मैं फिर कह रहा हूं आपको यहां से सवाल जो है वो पूछे जाते हैं क्योंकि सवाल आया हुआ है norcet में। देखिए सबसे ऊपर कौन होगा, सबसे होगा मिनिस्टर। मिनिस्टर जो भी हेल्थ मिनिस्टर है, अगर बात करें जो भी अभी, अ, रिसेंटली हेल्थ, हेल्थ मिनिस्टर, सबसे ऊपर वो होंगे, ठीक है। फिर उसके बाद में एक पर्सन, ये एक पर्सन होगा, ठीक है। फिर उससे नीचे कौन होगा, उससे नीचे होगा डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विस। मतलब मिनिस्टर जो है वो चार्ज किसको देंगे, वो ऑर्डर किसको देंगे, वो ऑर्डर देंगे डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विस को, ठीक है। अब ये डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विस जो है वो किसको देंगे, जॉइंट डायरेक्टर नर्सिंग को। जो हमारे नर्सिंग के जो जॉइंट डायरेक्टर होंगे उनको ये सर्विस जो है ऑर्डर देंगे, ठीक है। सबसे पहले कौन, मिनिस्टर, फिर कौन देगा, डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विस, जो हेल्थ सर्विस के डायरेक्टर हैं मिनिस्टर के नीचे जिनकी पोस्ट है वो, फिर वहां से जॉइंट डायरेक्टर नर्सिंग के जो हमारे नर्सिंग के डायरेक्टर हैं उनको ऑर्डर आएगा। अब वहां से देखिए तीन लोगों के पास जाएंगे। वहां से अगर बात करें हम लोग डायरेक्टर ऑफ नर्सिंग, अब ये किसमें, एजुकेशन एंड ट्रेनिंग में। डायरेक्टर ऑफ नर्सिंग किसमें, हॉस्पिटल सर्विस में। और डायरेक्टर ऑफ नर्सिंग किसमें, कम्युनिटी सर्विस। भाई नर्सिंग के तीन तरीके से, तीन तरीके से हम लोग, अ, जो है हम खुद को क्वालिफाई कर लेते हैं, मैं बोलूं कि कैटेगराइज कर लेते हैं। एक तो वो जो हॉस्पिटल्स में, मैं बोलूं कि जो कॉलेजेस में पढ़ाने का काम कर रहे हैं, हमारे नर्सिंग ऑफिसर बहुत सारे कॉलेज में पढ़ाते हैं, आप देखिएगा जैसे बड़े-बड़े AIIMS कॉलेज है वहां पे कौन पढ़ाएगा, सीनियर नर्सिंग ऑफिसर है वो टीचिंग कराते हैं। तो एक ऑफ जॉइंट जो नर्सिंग डायरेक्टर नर्सिंग होगा वो किसको ऑर्डर देगा, डायरेक्टर ऑफ नर्सिंग किसमें, एजुकेशन और ट्रेनिंग में, कि भैया जो एजुकेशन कराने काम कर रहे हैं उनको ऑर्डर। दूसरा हॉस्पिटल में जो काम कर रहे हैं उनको, और वहां से तीसरा किसको जाएगा, कमांड नर्सिंग, जो कम्युनिटी में जो सीएच, जो कम्युनिटी में जो नर्सिंग ऑफिसर्स है उनके डायरेक्टर को जो है क्या जाएगा, मैसेज ऑर्डर जाएगा। अब ये डायरेक्टर जो है किस किस को मैसेज देंगे, ये पहले भेजेंगे असिस्टेंट डायरेक्टर को, वही एजुकेशनल में। यहां से भी किसको जाएगा, हॉस्पिटल में जो असिस्टेंट डायरेक्टर होगा उसको, और यहां से किसको जाएगा, जो कम्युनिटी सर्विस में जो असिस्टेंट डायरेक्टर होगा उसको मैसेज जाएगा। फिर यहां से आप देखो कॉलेज में कौन होता है, कॉलेज में प्रिंसिपल होता है, तो यहां से मैसेज कौन देगा, प्रिंसिपल को जाएगा। प्रिंसिपल से मैसेज किसको जाएगा, जो भी सिस्टर ट्यूटर होगी उसको, और फिर लास्ट में किसको जाएगा, जो प्राइमरी हेल्थ नर्स होगी उसको, पीएचएन। पीएचएन क्या, प्राइमरी हेल्थ नर्स को मैसेज जाएगा। तो भैया ये कॉलेज वाली बात कर रहे हैं हम लोग, स्टाफ की बात, क्योंकि यहाँ पे कॉलेज है, पढ़ाई हो रही है, तो पढ़ाई के लिए देखो सीधा सा मिनिस्टर देगा चार्ज डायरेक्टर हेल्थ सर्विस को, डायरेक्टर किसके, जॉइंट डायरेक्टर को, डायरेक्टर ऑफ nursing का कौन सा, लेकिन एजुकेशन ऑफ जो ट्रेनिंग का डायरेक्टर है, nursing का डायरेक्टर होगा, एजुकेशन एंड ट्रेनिंग डायरेक्टर होगा, उसको वहां से असिस्टेंट डायरेक्टर को, वहां से प्रिंसिपल को मैसेज आएगा, वहां से किसको आएगा, सिस्टर को, और फिर प्राइमरी हेल्थ नर्स को जो है मैसेज आ जाएगा कि भैया इस तरीके से काम करना है, इस तरीके से कमांड जो है वो चलेगा। सेम हॉस्पिटल में भी यही होगा। अब देखो यहां से हॉस्पिटल असिस्टेंट डायरेक्टर को आ गया, फिर किसको आएगा, चीफ मेट्रोन को। हमारे जो नर्सिंग चार्ट्स को प्रिपेयर करते हैं ना, जैसे आपने देखा होगा ड्यूटी हम लोग मेट्रोन के पास जाते हैं ड्यूटी के लिए, हमारे जितने भी रोस्टर जो प्रिपेयर होते हैं वो किसके पास जाते हैं, मेट्रोन के पास जाते हैं। सबसे पहले मैसेज किसके पास आएगा, चीफ मेट्रोन के पास। फिर वहां से मैसेज किसके पास जाएगा, वहां से जाएगा असिस्टेंट मेट्रोन के पास। फिर वहां से किसके पास आएगा, जो सीनियर स्टाफ होगा उसके पास में, जो सीनियर सिस्टर नर्स, जो सीनियर सिस्टर होगी उसके पास, और लास्ट में किसके पास में आएगा, स्टाफ के पास में जो है जो भी ऑर्डर होगा वो लास्ट में आएगा। अब कम्युनिटी की बात करें, देखो कम्युनिटी में director of nursing community service के पास आ गया मैसेज, वहां से असिस्टेंट डायरेक्टर के पास में आ गया, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। वहां से जाएगा डिस्ट्रिक्ट पब्लिक हेल्थ नर्स, जो एक डिस्ट्रिक्ट, पूरे डिस्ट्रिक्ट की एक पब्लिक है, जो एक सीनियर पब्लिक हेल्थ नर्स होगी उसके पास में मैसेज आएगा। फिर वहां से जाएगा हेल्थ सुपरवाइजर, जो भी फीमेल होगी उसके पास में हेल्थ सुपरवाइजर फीमेल के पास में जाएगा, और फिर वहां से हेल्थ वर्कर्स के पास में जो है मैसेज जाएगा, जैसे आशा हो गई या और ये चीजें हो गई, इनके पास में मैसेज आएगा। तो एक फ्लो चार्ट अगर आपसे पूछे तो याद रखना तीन तरीके से जो है पूरा फ्लो चार्ट चलता है। सबसे पहले मिनिस्टर इंचार्ज होगा, फिर वहां से जो है हेल्थ डायरेक्टर होगा, फिर वहां से जॉइंट हेल्थ डायरेक्टर होगा, director of joint director nursing, फिर वहां से तीन डायरेक्टर ऑफ nursing होंगे, एक कॉलेज के लिए, एक हॉस्पिटल के लिए और एक कम्युनिटी के लिए। जो कॉलेज के लिए होगा वहां फिर डायरेक्टर ऑफ nursing से मैसेज कहां जाएगा, असिस्टेंट डायरेक्टर के पास, वहां से कहां जाएगा, प्रिंसिपल के पास, फिर वहां से जो सिस्टर ट्यूटर होंगी, जो पढ़ाने वाली ट्यूटर है वहां पे, और फिर लास्ट में कहां, पीएचएन के पास। फिर यहां से जो है अगर हॉस्पिटल की बात करें तो असिस्टेंट डायरेक्टर से चीफ मेट्रोन, वहां से आपका असिस्टेंट मेट्रोन, और वहां से सिस्टर, और फिर वहां से कहां जाएगा, स्टाफ के पास में। अगर बात करें डायरेक्टर ऑफ nursing की तो यहां से असिस्टेंट डायरेक्टर के पास, देन वहां से डिस्ट्रिक्ट पब्लिक हेल्थ नर्स के पास, हेल्थ सुपरवाइजर फीमेल, और फिर जो है आपका हेल्थ वर्कर के पास में जो है कमांड जाएगा। तो ये क्योंकि हम लोग nursing में बात कर रहे हैं और हमारे जो अगर बात करें norcet या अदर एग्जाम्स की बात करें तो nursing के रिलेटेड ही सवाल पूछे जाते हैं। तो ये सवाल आते हैं कि भैया किसी भी, मैं बोलूं कि एक हमारे ऑर्गेनाइजेशन, nursing organization में जो सबसे सीनियर होता है वो कौन होता है, मिनिस्टर होता है, याद रखना है ना। कभी भी हॉस्पिटल का कोई जो है वो सीनियर नहीं होता, मिनिस्टर के हाथ में होगा जो भी होगा ना। उसके बाद में डायरेक्टर। तो ये राजस्थान का पूरा जो है फ्लो चार्ट ऑर्गेनाइजेशन लेवल जो है वो बताया गया है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अगर नेक्स्ट हम लोग बात करें, अब देखिएगा प्रिंसिपल्स की बात करेंगे, principle features of a nursing organization. हमारे nursing organization के प्रिंसिपल्स की बात करेंगे कि एक ऑर्गेनाइजेशन है nursing organization, उसके प्रिंसिपल, उसमें क्या-क्या nursing फीचर्स है, क्या-क्या प्रिंसिपल है। देखो सबसे पहला बात करेंगे the following are the special features of hospital nursing organization. ये कुछ जो है वो बताए गए निम्नलिखित जो है ये प्रिंसिपल्स फीचर्स होते हैं। सबसे पहले हायरार्की और स्केलर प्रोसेस। सबसे पहला बताया है हायरार्की, एक पदानुक्रम। हायरार्की का मतलब क्या होता है? पदानुक्रम और एक स्केलर प्रोसेस की एक एक सीढ़ीनुमा प्रोसेस होती है। जो ऑर्गेनाइजेशन होता है, सीधी सी बात एक सीढ़ीनुमा प्रोसेस होती है जिसमें सबसे ऊपर एक हायर एक हायर अथॉरिटी, एक हायर पर्सन होता है और नीचे जो है वो लास्ट में आता है बहुत जूनियर पर्सन जो है वो आ जाता है। देखिएगा हायरार्की मींस, हायरार्की का मतलब क्या होता है, पदानुक्रम का मतलब क्या होता है? Hierarchy means ordering a ordering और classification of anything in ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर ऑफ इंपोर्टेंस और वैल्यू। भैया हायरार्की का मतलब क्या होता है कि क्लासिफिकेशन करना किसी भी चीज का, एनीथिंग इन असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में, कि भैया एक असेंडिंग ऑर्डर में कर सकते हैं या एक डिसेंडिंग ऑर्डर में हम लोग क्या कर रहे हैं, क्लासिफिकेशन कर रहे हैं किसी भी चीज का। पदानुक्रम तो कैसे भी हो सकता है ना। सबसे आप जैसे ऐसे मान लो कि भैया सबसे पहले मिनिस्टर होगा, मिनिस्टर से डायरेक्टर होगा, डायरेक्टर से हाँ डायरेक्टर से जो है असिस्टेंट डायरेक्टर होगा, जॉइंट डायरेक्टर होगा, जॉइंट डायरेक्टर से असिस्टेंट डायरेक्टर होगा, ऐसे कर लो या ऐसे कर लो, भैया किसी भी ऑर्डर में कर लो, लेकिन हम लोग हमेशा हायर टू लोअर ही आएंगे, याद रखना, हमेशा हायर टू लोअर लेवल ही जो है फॉलो किया जाता है। तो हायरार्की का मतलब होता क्या है, आपसे कोई पूछे हायरार्की का मतलब क्या है कि क्लासिफिकेशन करना किसी भी चीज का, चाहे असेंडिंग ऑर्डर में कर रहे हैं चाहे डिसेंडिंग ऑर्डर में कर रहे हैं, लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं, क्लासिफाई। हम उसे एक हायरार्की के तरीके से ही चलेंगे, ऐसा नहीं कि आप खुद की मनमर्जी से कोई भी कोई भी ऑर्डर पारित कर रहा है, हम वैसा नहीं करेंगे। एक निश्चित पदानुक्रम से ही जो है वो ऑर्डर को फॉलो किया जाएगा। उसके अलावा एक एन ऑर्गेनाइजेशन हायरार्की और scalar process means the super superior subordinates relationship at the various level of institute from the top to bottom. भैया इसका मतलब क्या है कि हायरार्की का मतलब क्या होता है कि जो एक सबसे सीनियर होता है, जो सबसे सीनियर होता है, जो एक हायर अथॉरिटी होती है, वो सबके साथ में क्या कर रहा है, सबके साथ में रिलेशन बना रहा है, एक पदानुक्रम सेट किया हुआ है कि मिनिस्टर जो है वो किसको चार्ज देंगे, वो इसको देंगे, वो इसको देंगे, ये तीनों ऐसे देंगे। ऐसा थोड़ी नहीं कि मिनिस्टर डायरेक्ट जो है वो हेल्थ वर्कर को फोन करके बोलेगा कि भैया ये काम करना है, नहीं ना, वो पर्टिकुलर एक प्रोसेस को फॉलो करते हैं, पर्टिकुलर एक प्रोसेस को फॉलो करेंगे और उस, उस अकॉर्डिंग ही काम होगा। अब ऐसा थोड़ी ना कि डायरेक्ट प्रधानमंत्री जी जो है वो डायरेक्ट आप किसी एक नर्स को फोन करके कि ये वाला काम कर दो, नहीं ना, वो एक पूरा एक जो एक सिस्टम बना हुआ है, एक हायरार्की बनी हुई है, उसको फॉलो करें और उस हायरार्की के अनुसार ही जो है वो मैनेजमेंट होगा। ठीक है, तो चलिए प्रिंसिपल्स की बात कर ली। नेक्स्ट अब देखो, पहला तो हमने बताया हायरार्की और स्केलर प्रोसेस होती है। जो ऑर्गेनाइजेशन हमेशा चलता है वो किस प्रोसेस पे चलता है, एक पदानुक्रम के प्रोसेस पे चलता है, एक स्केलर एक सीढ़ीनुमा प्रोसेस पे चलता है। दूसरा प्रिंसिपल देखो, यूनिटी ऑफ कमांड की भैया कमांड जो भी दे रहे हैं उसमें क्या होना चाहिए, यूनिटी ऑफ कमांड होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई तो फॉलो कर रहा है और कोई नहीं मान रहा। हाँ, तीन जो है डायरेक्टर है, मान लीजिए तीन डायरेक्टर हैं, यहां पर मिनिस्टर साहब ने कोई ऑर्डर दिया, इनमें से ये दोनों तो फॉलो कर रहे हैं और ये नहीं कर रहा, है ना, ऐसा नहीं होना चाहिए। यूनिटी ऑफ कमांड देखो क्या है, सबके लिए समान होना चाहिए। Any one employee of an institute should get command और order from one superior only to avoid conflict और कंफ्यूजन। ऐसा थोड़ी नहीं कि भैया मिनिस्टर साहब जो है सबको कान में जाकर एक एक को ऑर्डर देंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। यूनिटी ऑफ कमांड मतलब सबके पास, भैया एक पर्सन के पास में कमांड आ गया, अब ऐसा नहीं कि हर पर्सन के पास में जा जाकर कमांड दिया जाएगा कि तुम, तुम समझ देख लेना, तुम भी देख लेना, तुम भी देख लेना, ऐसा नहीं। एक पर्सन के हाथ में कमांड आएगा तो वो क्या करेगा, जो यूनिटी है वो बनी रहेगी और कोई किसी तरीके का कंफ्लिक्ट नहीं होगा। कोई ऐसा नहीं कि कोई कंफ्यूजन हो गया कि साहब मेरे को तो सर ने क्या बोला है और इसको सर ने क्या बोला है, ऐसा नहीं। अगर कमांड एक पर्सन के हाथ में होगा, भाई आज नर्सिंग सुपरिटेंडेंट के हाथ में कमांड होता है, वो सबके जो है ऑर्डर्स जो है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा। ऐसा नहीं कि ऑर्डर्स में चेंज हो गया, एक पर्सन तो क्या बता रहा है, एक पर्सन क्या बता रहा है। तो organization का दूसरा जो प्रिंसिपल है वो क्या है, यूनिटी ऑफ कमांड की भैया एक any one employee of an institute should get command, की उस एक को जो है कमांड मिलना चाहिए, जिससे क्या हो, जिससे किसी तरीके का कोई कॉन्फ्लिक्ट पैदा नहीं हो, जिससे क्या हो, जिससे इजीली जो है वो क्या कर सके, इजीली कन्वेंस जो है बातें हो सके। तीसरा क्या है, स्पान ऑफ कंट्रोल और स्पान ऑफ सुपरविजन। कि ऐसा नहीं कि अब जो ऑर्डर मिल रहे हैं वो किसी को मिल गए, साहब ऑर्डर जो है मिल रहे थे, मान लो असिस्टेंट डायरेक्टर की जगह जो है मिनिस्टर साहब ने फोन करके पीएचएन को बोल दिया कि भैया ये वाला काम करना है, ऐसा नहीं। एक स्पान ऑफ कंट्रोल होता है कि मिनिस्टर इसको बोलेगा, ये इसको बोलेगा, ये इसको बोलेगा, ऐसा नहीं, डायरेक्ट नहीं होना चाहिए कभी भी। हाँ, it means the number of subordinates an officer और सुपर और सुपीरियर कैन इफेक्टिवली सुपरवाइज, सुपरवाइज। कैसा नहीं कि एक डायरेक्ट ऑर्डर आ गया, नीचे वाला पर्सन जो है वो सुपरवाइज कर रहा है, एक जो ऑर्डर है उसको फॉलो करना चाहिए। लाइक अकॉर्डिंग टू एक person can control the activities of 5 to 6 subordinate at one time. कि एक पर्सन जो है वो कितने पर्सन का एक समय पे 5 से 6 लोगों को जो है वो, अ, मैं बोलूं कि कोऑर्डिनेट कर सकता है, सबऑर्डिनेट कर सकता है। उसके अलावा डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी, इसका लास्ट देखिएगा, डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी या granting authority along with the responsibility. भैया जो भी आप लोग किसी को भी अथॉरिटी दे रहे हो तो उसको ये बताना पड़ेगा। देखिएगा, authority means the power of to make decisions which guide the action of another. कि भैया अथॉरिटी का मतलब ये है कि एक, अ, डिसीजन लेने की जो क्षमता है ऑर्गेनाइजेशन की। अब मान लो मिनिस्टर के साहब के, मिनिस्टर साहब के पास में, अ, कोई जो है अथॉरिटी, मान लीजिए उसके पास में डिसीजन लेने की क्षमता नहीं है, तो बताओ वो कैसे ले पाएंगे? नहीं ना। जो भी एक सुपरवाइजर होता है, जो भी मैं बोलूं कि एक अथॉरिटी होती है, जो भी एक हायर पर्सन होता है, उसके पास ये एबिलिटी होनी चाहिए कि वो डिसीजंस ले ले, है ना। तभी तो हम लोग उनको ग्रांटिंग अथॉरिटी दे रहे हैं, रेस्पॉन्सिबिलिटी दे रहे हैं हम लोग। हाँ, और डेलीगेशन का मतलब क्या होता है, manager ability to share his Burden with other. भाई मान लो आज मिनिस्टर साहब अकेले सारे सब तरफ का काम संभाल लेंगे कि मैं अकेला देखूंगा, हाँ ऐसा पॉसिबिलिटी है क्या? नहीं ना। आज मान लो नर्सिंग एक नर्सिंग सुपरिटेंडेंट पूरे हॉस्पिटल को संभाल के बैठा है, तो पॉसिबिलिटी है क्या? नहीं है। अकेला पर्सन कभी भी काम नहीं कर सकता, बोलते ना अकेला चना बाहर नहीं फोड़ सकता, सेम वैसा ही है। तो मैनेजर जो है वो डेलीगेशन का मतलब क्या है? डेलीगेशन का मतलब है कि काम को निर्धारित तरीके से बांट देना, कि आप इस वाले वार्ड को आप देखेंगे, इस वाले वार्ड को आप देखेंगे, इस वाले वार्ड को आप देखेंगे, और आप सब मुझे जो है वो क्या देंगे, आकर रिपोर्ट करेंगे कि भैया इस वार्ड में इतना है, इस वार्ड में इतना है, ठीक है, नर्सिंग सुपरिटेंडेंट। उसके अलावा centralise versus decentralise, centralisation versus decentralisation, देखिए क्या है। Centralisation means concentration of authority और decisions making in one coordinating head. कि भैया एक नर्सिंग सुपरिटेंडेंट है, मान लीजिए ये नर्सिंग एक सुपरिटेंडेंट है, इसने हर वार्ड में एक एक हेड बना रखा है, हर वार्ड में एक एक हेड बना रखा है कि इस वार्ड के जैसे पीडियाट्रिक वार्ड के एक पर्सन को हेड बना रखा है, गायनेको वार्ड के एक हेड पर्सन को बना रखा है, जीएट्रिक वार्ड के एक बना रखा है, जनरल के वार्ड को एक को हेड बना रखा है। अब ये सारे के सारे जो है आकर सूचना किसको देते हैं, नर्सिंग सुपरिटेंडेंट को सूचना दे रहे हैं। हाँ, ये होता है सेंट्रलाइजेशन कि भैया सब लोग जो है किसी एक पर्सन को क्या कर रहे हैं, इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। और decentralisation decisions are reserve to few hands at level at top level managers only, कि भैया केवल ये जो अब डिसीजंस किन के हाथ में है, केवल ये नर्सिंग सुपरिटेंडेंट और ये चार पर्सन जो हेड बनाए हैं इनके हाथ में। बाकी अब इसके नीचे के जो नर्सिंग स्टाफ होंगे या जो भी पर्सन होंगे उनको थोड़ी ना कोई डिसीजंस बताने जाके, वो थोड़ी ना जाकर किसी को रिपोर्टिंग करेंगे, नहीं ना, ये चार पांच पर्सन ही जो है वो रिपोर्टिंग करेंगे। चलिए तो आपसे देखो principles में क्या क्या पूछ सकता है, आपसे principles में नाम पूछ सकता है, आपसे principles में जो है वो नाम पूछा जा सकता है कि भैया क्या क्या, देखो क्या क्या प्रिंसिपल होते हैं। सबसे पहला प्रिंसिपल होता है हायरार्की और स्केलर प्रोसेस। ये organization का पहला प्रिंसिपल है हायरार्की और स्केलर प्रोसेस के एक पदानुक्रम, एक पद को जो है वो क्या करना चाहिए, एक सीढ़ी नुमा जो पद है उसको क्या करना है, फॉलो करना है। नेक्स्ट दूसरा क्या होता है, यूनिटी ऑफ कमांड, कि भैया जो जो भी आगे से ऑर्डर मिल रहे हैं वो किसी एक पर्सन को मिलने चाहिए, नहीं तो क्या हो सकता है, कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो सकता है, क्योंकि एक पर्सन बोलेगा तो दूसरा क्या बोलेगा, तीसरा क्या बोलेगा, इससे अच्छा है कि एक को बताओ वो सबको बता देगा, ठीक है। हाँ, स्पान ऑफ कंट्रोल और स्पान ऑफ सुपरविजन की जो भी आप लोग बता रहे हैं, हाँ, जो भी नंबर जो सबऑर्डिनेट्स है वो उसमें क्या होना चाहिए, कंट्रोल का एक पदानुक्रम कैसा होना चाहिए, कंट्रोल का, कैसा नहीं कि वार्ड बॉय जो है वो सबको कंट्रोल कर रहा है, नहीं, एक हायरार्की मैनेज होनी चाहिए, स्पान ऑफ कंट्रोल होना चाहिए। उसके अलावा जो डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी जो है वो डिसीजंस की जो क्या कर सके, अथॉरिटी का मतलब क्या होता है, पावर टू मेक डिसीजंस, की भैया जो भी अथॉरिटी है उसमें डिसीजंस, भैया हमने मान लो आज ये असिस्टेंट डायरेक्टर बनाए, इनके अंदर पावर ही नहीं है, कैपेसिटी नहीं, इनकी कोई बात ही फॉलो नहीं कर रहा, तो फायदा नहीं है ना। अथॉरिटी का मतलब क्या होता है, पावर टू मेक डिसीजंस। और उसके अलावा डेलीगेशंस का मतलब क्या है, managers ability to share his burden, कि अब अकेला काम पर्सन थोड़ी ना काम करता रहेगा, वो क्या करे, खुद के काम को बांट देगा, डेलीगेट कर देगा।
और लास्ट में क्या होता है, सेंट्रलाइज, मतलब जो भी एक पर्सन होगा वो काम को, जैसे एक नर्सिंग सुपरिटेंडेंट है उसने पाँच वार्ड है, उसने खुद के कामों को सबको थोड़ा थोड़ा बांट दिया और फिर बाद में सबने काम की रिपोर्टिंग दे दी, तो ये सेंट्रलाइजेशन हो गया। डिसेंट्रलाइजेशन मतलब कि कोई किसी को बता ही नहीं रहा, सब अपने अपने काम कर रहे हैं, डिसेंट्रलाइजेशन होता है वो, ठीक है। चलिए, तो यहाँ डिसेंट्रलाइजेशन क्या है, placement of authority along with the responsibilities means systematically and permanent delegation of authority of decisions making to subordinates units. मतलब क्या बोल रहा है कि, अ, जो systematically and permanent delegation authority की भैया डायरेक्ट उसी को करना, हमेशा के लिए परमानेंट कर दिया। डिसेंट्रलाइज मतलब किसी तरीका ये नहीं कि सारे जो है फ्लो कर रहे हैं और एक के पास आ रहा है, ऐसा नहीं, डिसेंट्रलाइज तरीके से जो है वो क्या हो रहा है, तरीका काम हो रहा है। तो ये सारे जो है क्या होते हैं, ये principles होते हैं किसके, ये सारे जो है वो principles होते हैं organization के, और organization में जो है ये सब चीजें जो है वो फॉलो की जाती है। तो आपसे सिंपल सा पूछ सकता है organization होता क्या है, लोगों का एक समूह होता है जो क्या करता है, जो किसी कॉमन ऑब्जेक्ट की तरफ क्या करता है, कॉमन गोल को प्राप्त करने के लिए काम करता है। फिर उसमें आपको स्पान्स पूछ सकते हैं और principles पूछ सकते हैं, जो चार पाँच प्रिंसिपल है वो आप लोगों को बताए गए हैं। तो ये था हमारा organization का टॉपिक जो बहुत ही छोटा सा है, जहाँ से सवाल बस केवल एक फ्लो चार्ट से सवाल जो है बनते हैं। इसी के साथ हम लोग नेक्स्ट बात करेंगे हमारे एक और टॉपिक सुपरविजन के बारे में, जो भी केवल ऑब्जर्व करना है एक तरीके से, उसकी बात करेंगे। तो उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं आप लोगों से अगले पार्ट में। Bye bye, take care, thank you so much.